तो अमेज़ॉन ने अपनी ऑल टाइम सबसे बड़ी sale that is great Indian festival 2024 announce कर दी है। कल ही अनाउंसमेंट हुआ था कि 27 September से ये अपनी सेल करने वाले हैं। अब बहुत सारे सेलर मुझे पूछ रहे थे कि सर कब तक चलेगा, तो देखो अमेज़ॉन का क्या है ना, सिंपल सा कंसेप्ट है, 27 से शुरू होगा, 27 September से, और वो अक्टूबर भी पूरा एंड तक चलेगा, मतलब लगभग एक महीने की ये सेल रहने वाली है। अब जो नए सेलर हैं स्पेशली उनका एक सवाल होता है कि सर हम इसमें participate कैसे करें। फ्लिपकार्ट पे आपके पास प्रमोशन टैब होता है, वहाँ से आप participate करते हो। अमेज़न मीशो पर भी ऐसा होता ही है टैब, लेकिन यहाँ पर अमेज़ॉन में किस तरीके से participate करना होता है वो मैं आपको आज क्लियर कर देता हूँ। तो चलिए, welcome to Rishi commerce, I am Rishi, और वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर करना सारे अमेज़ॉन सेलर्स के बीच में। तो इस बार का जो festive Season है बहुत ही ग्रैंड रहने वाला है ऑब्वियसली, जो अमेज़ॉन का है, तो उसमें पार्टिसिपेशन कैसे होगा उस पर हम डीप में आज बात करने वाले हैं। So this is all about Amazon great Indian festival. इस सेल को शॉर्ट में GIF sale भी बोलते हैं। तो इस सेल का जो डेट है वो मैंने यहाँ पर लिख दी है, और प्राइम सेलर्स के लिए 26 तारीख से ही ये सेल जो है वो स्टार्ट हो जाएगी। तो दो पॉइंट्स पे आज हम बात करेंगे, how to participate and plannings and tips. मेरी तरफ से आपके लिए क्या टिप्स रहेगी, क्योंकि मैं काफ़ी great Indian festival इससे पहले देख चुका हूँ पिछले 5-6 सालों में। हो सकता है आपका फर्स्ट हो, सेकंड हो, आप मुझे कमेंट में बता देना कि आपका ये फर्स्ट great Indian festival है, सेकंड है, थर्ड है, कौन सा वाला है, और आप कितनी बार participate कर चुके हो, और कर चुके हो तो आपका एक्सपीरियंस आप ज़रूर शेयर कर देना और सेलर के काम आएगी। प्लानिंग्स भी मैं अपनी एंड से बताऊंगा कि आपको प्लान क्या रख के चलना है माइंड में, राइट। तो जो सेल एक्सपेक्टेशन है इस बार, जो great Indian festival की सेल एक्सपेक्टेशन है वो है कि जो आपकी सेल है वो एक्सपेक्टेड है कि डबल होगी, क्योंकि इस टाइम पे कस्टमर बहुत ज़्यादा आते हैं, और अगर आपका ब्रांड अच्छा है, अगर आप अच्छी सेलिंग कर रहे हो, अच्छे रिव्यूज़ हैं, तो डेफिनेटली आपका बिजनेस अच्छा ग्रो होने वाला है। अब सबसे पहले चीज़, participate होगा कैसे? तो देखिए अमेज़ॉन पर जो है पार्टिसिपेशन करने के कुछ ऑप्शंस होते हैं। पहला, आपको मेल आता है डायरेक्टली। अगर आपका एक स्टैब्लिश ब्रांड है तो अमेज़ॉन आपको डायरेक्टली मेल करता है। मेल में आपको बताएगा कि आप अगर इस डील में participate करना चाहते हैं तो ये पैसा लगेगा, इस डील में participate करने चाहते हैं तो ये पैसा लगेगा। देखिए बाकी फ्लिपकार्ट मीशो की तरह अमेज़ॉन नहीं है कि आप इतना परसेंट डिस्काउंट दे दो, ये सेल में participate कर लो और आपका प्रोडक्ट प्रमोट हो जाएगा। अमेज़ॉन पे अगर आप कोई भी प्रमोशन, कूपन, डील्स वगैरह लगाते हो तो उस पर भी आपको पैसे देने पड़ेंगे। फ्लिपकार्ट और मीशो पे ऐसा नहीं होता है। तो मेल के थ्रू अगर आपको मेल आया है तो वहाँ से भी आप कर सकते हैं अगर आपको कंफर्टेबल लगे तो। लेकिन अगर आपको मेल नहीं आया है तो आप जस्ट क्या कर सकते हैं, आप अपने यहाँ पर सेलर पैनल में जाके, यहाँ पर ग्रोथ टैब में जाके आपको एक ऑप्शन मिलेगा सेल इवेंट प्लानर का। ये ऑप्शन पे आप आ जाते हैं।
ये ऑप्शन पे आने के बाद आपको यहाँ पर वीडियो मिलेगी। उसके अलावा यहाँ पर आप great Indian festival sale यहाँ पर आपको दिख रहा होगा। तीन चीज़ें आपको यहाँ पर मिलेगी जिनसे आप इस सेल में अपना जो पार्टिसिपेशन है वो कर सकते हैं। देखिए, मैंने पहले ही बताया कि अमेज़ॉन पे कोई भी ऐसा बटन नहीं होता या कोई भी ऐसा ऑफर नहीं होता जिसमें घुस के आप great Indian festival में एंटर हो जाओ। Amazon great Indian festival सबके लिए होता है। हाँ, आप उसमें कुछ बेहतर डील्स कूपन दे के उसमें अच्छा परफॉर्म कर सकते हो। तो अगर आपने कुछ नहीं भी किया है फिर भी आप, फिर भी आप Amazon great Indian festival में पार्टिसिपेट हो चुके हो। बट कुछ चीज़ें अमेज़ॉन अपने एंड से यहाँ पर रिकमेंडेशन आपको देता है, जैसे कि आप कुछ डील्स जो आपके प्रोडक्ट्स हैं उन पर आप, हमने आपके कुछ प्रोडक्ट हाईलाइट कर रखे हैं, आप प्लीज़ इन पर डील्स ऑप्ट इन करिए ताकि ये सेल में अच्छा परफॉर्म कर पाएँ। तो पहला आपको ये काम करना है, व्यू रिकमेंडेशन अगर आप यहाँ पर करेंगे तो जो भी अमेज़ॉन ने डील रिकमेंडेशन दे रखी होगी वो यहाँ पर आ जाएगी। अब देखिए, मैंने एक न्यू अकाउंट यहाँ पर लिया है ताकि मैं कॉमन सेलर्स को समझा पाऊँ, नए सेलर्स को समझा पाऊँ। ये मेरा पर्सनल अकाउंट नहीं है। लास्ट टाइम मैंने जब वीडियो बनाई थी तो मैंने एक ऐसा अकाउंट लिया था जहाँ पे अच्छी सेल थी, सारी रिकमेंडेशन थी, अच्छी खासा सेटअप हो रखा था, बट मैक्सिमम सेलर्स का रिकमेंडेशन यहाँ पर नहीं आती है। आप मुझे बताओ आपकी यहाँ पर रिकमेंडेशन आई है या नहीं आई है, इससे सेलर्स को पता चल जाएगा कि हाँ मेरी बात सही है। नेक्स्ट, यहाँ पर अमेजोन ने आपको दे रखा है रिकमेंडेशन की स्टॉक अप इन्वेंट्री, अपनी कुछ प्रोडक्ट्स हैं जिनमें अच्छी सेल आ सकती है या इन्वेंट्री कम है तो उनका रिकमेंडेशन यहाँ पर आपको शो होगा, उसमें आपको इन्वेंट्री फिल करनी है, प्रोक्योर करके वहाँ फिल करनी है। तीसरा है participate in buy more save more पर। तो ये जो festive Season होता है इसमें क्या बायर क्या करते हैं, ऑफर्स के लिए भागते हैं। तो यहाँ पर अमेजोन पे कुछ ऑफर होते हैं जहाँ पर अगर एक से ज़्यादा प्रोडक्ट खरीदेंगे तो ज़्यादा डिस्काउंट मिलेगा, तो उसको buy one get one free आप बोल सकते हो या इस टाइप के और भी डील्स होते हैं। एंड उसके अलावा उसमें भी अगर आपके कुछ प्रोडक्ट हैं तो वो यहाँ पर रिकमेंडेशन शो हो जाएगा। तो जो भी आपके प्रोडक्ट यहाँ पर आ रखे हैं उनको आप रिकमेंडेशन चेक करिए, उनमें आपको पार्टिसिपेट करना है तो करिए, उनमें आपके पास इन्वेंट्री है तो डालिए और आप सेट हो चुके हो Amazon great Indian festival के लिए। इसके अलावा आपको कुछ भी participate करने के लिए अलग नहीं करना पड़ेगा। तो पहला चीज़ क्लियर हो गया कि अगर आप नए सेलर पुराने सेलर हो, आपको Amazon great Indian festival में participate करना कैसे है। अब मेरे एंड से क्या-क्या टिप्स रहेंगी, क्या-क्या ट्रिक्स रहेंगी जिससे आप इस great Indian festival में अच्छा परफॉर्म कर पाओगे। तो वन बाय वन हम उनको समझेंगे, उन्हीं से आप अपनी सेल भी बढ़ा पाओगे, वही आपके लिए मेरी तरफ से टिप्स भी रहेंगी और वही आ, मेरी तरफ से great Indian festival में एंटर होने के बेस्ट तरीके भी रहेंगे। तो पहला है कीप योर इन्वेंट्री अपडेटेड। जो भी प्रोडक्ट आपकी है, जैसे मैंने बोला कि इस great Indian festival sale double हो सकती है, तो आप अभी से इन्वेंट्री स्टॉक करके रखो, एटलीस्ट इतना ज़्यादा भी नहीं रखना है। प्लस अगर आपका कोई प्रोडक्ट है जिसमें इन्वेंट्री ख़त्म हो रही है तो वो भी आप बना के रखो, ऑर्डर दे के पहले से रखो। दूसरा काम, मैनेज एफबीए इन्वेंट्री। अगर आपकी एफबीए आप करते हो, आप एफबीए में हो या नहीं हो, मुझे आप कमेंट में एक बार ज़रूर बता देना। तो अगर आप अमेज़ॉन एफबीए में हो तो वहाँ भी आपने इन्वेंट्री भेजनी है, कंसाइनमेंट भेजना है। अभी तो वैसे काफ़ी टाइम है हमारे पास, क्योंकि अभी आने वाले तीन चार महीने कंटिन्यू सेल रहेगी, तो इन्वेंट्री वहाँ फिल ज़रूर कर लें। एफबीए वाले सेलर्स को बहुत ज़्यादा प्रायोरिटी मिलती है, तो जितने भी एफबीए वेयर हाउसेस में आप हैं, नहीं है तो ज़रूर participate करें और वहाँ पर आप अपना इन्वेंट्री ज़रूर भेजो, at least top selling products की, राइट। नेक्स्ट है रेगुलर ऑर्डर प्रोसेसिंग। जब सेल चलती है तो उस टाइम पे क्या होता है, ऑर्डर्स का जो फ्लो रहता है वो काफ़ी ज़्यादा रहता है। तो आप अभी मान के हो, हो सकता है आप सुबह के सिर्फ ग्यारह बजे ऑर्डर प्रोसेस करते हो, फिर अगले दिन सीधे ग्यारह बजे देखते हो, बट सेल के टाइम पे आपको दिन में कम से कम तीन बार अपना पैनल चेक करना है और ऑर्डर प्रोसेस करने हैं। इससे आपके जो लेट डिस्पैच रेट है वो भी सही रहता है। उसके अलावा आपका जो अकाउंट का मैसेज जाता है अमेज़ॉन को वो भी सही जाता है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा ऑर्डर मैनेज करने के कैपेबल हैं। नेक्स्ट, नो ब्रीच। इस टाइम पे आपको कोई भी ब्रीच, रीअटेम्प्ट या लेट डिस्पैच रेट को अंडर टू टू परसेंट ही रखना है। तो ये बहुत स्ट्रिक्ट है। अमेज़ॉन या फ्लिपकार्ट या मीशो कोई भी मार्केट प्लेस सर्विसेज में ढील नहीं छोड़ना चाहता। अगर आप उनकी सर्विसेज में आप कैंसिल कर देते हो कोई ऑर्डर या ब्रीच कर देते हो या रीअटेम्प्ट कर देते हो, टाइम पे उसको डिस्पैच नहीं करते हो, तो ये चीज़ आपको बहुत बड़ा डेंट देगी और अल्टीमेटली आपका अकाउंट ब्लॉक भी हो सकता है। तो सेल Season में ये सबसे ज़्यादा देखने को मिला है, तो इस चीज़ का ध्यान रखना। साथ साथ में अगर ऑर्डर प्रोसेस कर रहे हो तो एकदम दिमाग में ये रखना कि मिसशिपमेंट ना हो, सही तरीके से जाए प्रोडक्ट, पैक अच्छे से हो, अदरवाइज आरटीओ और रिटर्न्स की वजह से भी सेल के टाइम में बहुत नुकसान सेलर्स को झेलना पड़ता है। Next, new selection for great Indian festival and Diwali sale. अभी आगे दिवाली सेल आएगी तो उसके लिए आप अभी से नया, अगर कोई नया प्रोडक्ट लेके आना चाहते हो, नया आइटम, नई कैटेगरी, तो अभी से आप लॉन्च करो उसको अमेज़ॉन पर, ताकि उसकी विजिबिलिटी अभी से बन जाए। तो great Indian festival आएगा, फिर दिवाली सेल, फिर क्रिसमस सेल, फिर प्राइम डे वगैरह वगैरह बहुत सारी आती हैं। तो अभी से जो नया स्टॉक है, नया इन्वेंट्री है, वो आप लेके आना शुरू कर दो। विंटर सिलेक्शन, विंटर का जो Season आ रहा है वो भी आ रहा है नॉर्थ इंडिया में, तो विंटर्स के भी क्लोथिंग्स या विंटर से रिलेटेड प्रोडक्ट्स भी आप लेके आना शुरू कर दो और दिवाली से रिलेटेड भी लेके आ सकते हो। Next point is prime exclusive discounts आप चलाओ छब्बीस तारीख, छब्बीस तारीख को जैसे मैंने बोला प्राइम सेलर्स के लिए लाइव हो जाएगा। तो prime exclusive discounts अगर आपके किसी लिस्टिंग पर एलिजिबल है तो आप 20 तारीख से ही उनको चलाना शुरू कर देना, राइट, ताकि तब से ही प्राइम सेलर्स उसको खरीदें, बाय नाउ करके रखें, मतलब ऐड टू कार्ट करके रखें। ये चीज़ आपको कहाँ मिलेगी, जब आप यहाँ पर जाओगे, एडवर्टीजमेंट में जाओगे, तो यहाँ पे प्राइम एक्सक्लूसिव डिस्काउंट्स में अगर आपके कोई प्रोडक्ट एलिजिबल है तो वो आपको यहाँ पर शो हो जाएगा। नेक्स्ट, ये तीन चीज़ें तो करनी ही करनी है। पहला, आपको डील्स रन करनी है अपने एलिजिबल प्रोडक्ट्स पे। डील्स रन कैसे होती है, तो सिंपल सा है, आपको एडवर्टीजमेंट पे जाना है, डील्स पे जाना है, डील्स पे जाने के बाद क्रिएट न्यू डील पे क्लिक करना है और यहाँ पर जो भी प्रोडक्ट आपका डील के लिए एलिजिबल होगा वो यहाँ पर आ जाएगा। प्लस उसके नीचे देखिए बेस्ट डील इस टाइप से आपके प्रोडक्ट पर अमेज़न के बायर पोर्टल में लिखा हुआ आएगा। इसके जो हैं दो वेरिएंट एलिजिबल हैं डील्स के लिए, ठीक है। तो डील्स पे मैंने एक वीडियो भी बनाई थी, वो जाके चेकआउट कर सकते हैं आप चाहें तो। सेलेक्ट, इसको जस्ट आप सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद किस टाइम आप चलाना चाहते हो, तो कम से कम एक हफ्ते का आपको चलाना पड़ेगा और इसमें आपको पे भी करना पड़ेगा, ठीक है। तो मेरे हिसाब से ये वाला आपको चलाना चाहिए क्योंकि पहले से ही आपके प्रोडक्ट की विजिबिलिटी बन जाएगी, तो ये वाला आपको चलाना चाहिए। कंटिन्यू टू नेक्स्ट स्टेप करेंगे। यहाँ पर देखिए डील टाइटल आ गया, टीम का ड्यूरेशन हो गया, डेट हो गया, डिस्क्रिप्शन आप चाहें तो यहाँ पर कस्टम डिस्क्रिप्शन डाल सकते हैं। जो भी प्रोडक्ट आपको इसमें डालना है उस प्रोडक्ट पे आप यहाँ पर टिक कर लेंगे। जो प्रोडक्ट को आपको आगे दिखाना है इस टाइप से आपका डील शो होगा बायर पोर्टल पे। जिसको भी आपको आगे दिखाना है उसके आगे आप सेट एज फीचर एसिन कर सकते हो, ठीक है। बस आपको जस्ट सबमिट डील कर देना है, ये क्यूसी पास होगा, उसके बाद ये चलना शुरू हो जाएगा और इसका पेमेंट भी कटेगा। देखिए you agree to pay the listed fee if it runs on the Amazon deals page. तो ज़्यादा बड़ी पैसे भी नहीं कटते हैं, पैसे ऑब्वियसली आपकी विजिबिलिटी के हिसाब से कटेंगे, तो लगभग हज़ार रुपये का आप यहाँ पर बजट देख सकते हो, ठीक है। उसके अलावा कूपन्स आपको चलाने हैं, ये भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सेम आप अमेज़ॉन के डैशबोर्ड से भी यहाँ से यहाँ पर कूपन चला सकते हैं। अगेन आप एडवर्टीजमेंट में जाएंगे, कूपन पे जाएंगे और कूपन तो हर सेलर को चलाने चाहिए क्योंकि कुछ हो ना हो कूपन्स के लिए आपके प्रोडक्ट एलिजिबल रहते ही रहते हैं। तो आपने देखा होगा अमेज़ॉन बायर पोर्टल पे हर प्रोडक्ट के नीचे कूपन आता है पाँच परसेंट, तीन परसेंट, दस परसेंट का, वो आप चला के ज़रूर रखिए। प्राइस डिस्काउंट्स, ये एक नया फीचर आया है, इस पर भी आप ज़रूर फोकस करिए। ये भी आपको एडवर्टीजमेंट टैब में यहाँ प्राइस डिस्काउंट का मिल जाएगा। यहाँ पर आप चाहें तो अपने प्रोडक्ट्स पे यहाँ पे क्रिएट करके, यहाँ पे इंडिया सेलेक्ट करके, यहाँ पर अकाउंट सेलेक्ट करके, यहाँ पर आप डेट डाल के, जो भी डेट है लग कम से कम एक हफ्ते का आप ज़रूर चला के रखें। और यहाँ पर कुछ भी आप डिस्क्रिप्शन में लिख सकते हो। उसके अलावा यहाँ पर स्टेप टू, इसमें आपने प्रोडक्ट ऐड करने हैं। इसमें भी प्रोडक्ट एलिजिबल होने के बावजूद ही आएंगे, जैसे ही आते हैं उसके बाद आप उन पर भी प्राइस डिस्काउंटिंग चला सकते हो। नेक्स्ट प्रमोशन, ये बहुत इंपॉर्टेंट टैब है, ये भी ये आपको मिल जाएगा अमेज़ॉन के एडवर्टीजमेंट में।
इसमें आपको जाना है प्रमोशंस पे। इस पे आप दो प्रमोशन चला सकते हो, एक परसेंटेज ऑफ देना चाहते हो किसी प्रोडक्ट पे, एक परसेंट, दो परसेंट, पाँच परसेंट, वो आप यहाँ से चला सकते हो। दूसरा buy one get one free आप यहाँ से चला सकते हो। तो ये दोनों आप यहाँ से सिंपल स्टेप्स में चला सकते हो। इन पर इंडिविजुअल वीडियोस भी मैंने ऑलरेडी बना रखी हैं, वो आप जाके चेकआउट कर लेना, या ऑब्वियसली यूट्यूब पर आपको सारी वीडियोस मिल ही जाएंगे अदर क्रिएटर्स की भी, ठीक है। नेक्स्ट है एड प्लानिंग, जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इस सेल Season में जब आप किसी प्रोडक्ट पे डिस्काउंट लगाते हो, जब आप किसी प्रोडक्ट पे कूपन लगाते हो, डील्स लगाते हो, तो वो कस्ट ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर तक पहुंचेगा कैसे? तभी पहुंचेगा जब आप उस पर एडवर्टीजमेंट चलाओगे। तो पीपीसी जो ऐड होता है अमेज़न का, आप वो ज़रूर चलाएं। अगर आपका ब्रांड अच्छा है तो स्पॉन्सर्ड ब्रांड एड्स भी आप ज़रूर चलाएं। और एड्स की प्लानिंग मेरी सिंपल सी रहती है कि जितना मेरा नॉर्मल वन मंथ में बजट रहता है, मान के चलिए अभी जून जुलाई का मंथ था, हज़ार मैं महीने में दस हज़ार का बजट का मान के चलिए ऐड चलाता था, तो सेल Season में वो ऐड ऑलमोस्ट डबल हो जाता है। तो मैं भी ज़रूर चाहूँगा कि आप अपने ऐड बजट को ज़रूर बनाएं इस सेल Season के लिए। कितना आपका ऐड बजट है मुझे आप कमेंट में ज़रूर बताना। मेरे टीम्स के नंबर हर डिपार्टमेंट के मैंने यहाँ पे मेंशन कर दिए हैं, आप इनको डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकते हो किसी भी क्वेरी, किसी भी हेल्प के लिए, किसी भी आगे के प्लानिंग्स के लिए। चलिए, तो this was all about Amazon great Indian festival 2024। कुछ चीज़ें अगर मैं मिस कर गया हूँ तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर याद दिलाएं। अमेज़न से रिलेटेड किसी और टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो वो भी ज़रूर बताना। और मैंने एक चीज़ नोटिस करी है, अमेज़न पे मेरी जो वीडियोज़ हैं वो बहुत कम चलती है। इसके कुछ रीजंस हो सकते हैं कि मैं अमेज़न पे अच्छी वीडियो नहीं बनाता, या अमेज़न की मेरी जो रीच है वीडियोस की वो उतनी नहीं जा करता यूट्यूब, या अमेज़न पर हमारे सेलर हैं नहीं ज़्यादा जो हमारे सब्सक्राइबर हैं या हमारी कम्युनिटी में हैं। तो I don't know क्या रीज़न है, आप मुझे रीज़न ज़रूर सजेस्ट करना। बट आप में से जितने भी अमेज़न सेलर हैं प्लीज़ हेल्प करिए कि मेरी वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा सेलर्स तक पहुँचे, शेयर करके, कमेंट करके, लाइक करके, और लाइक तो ज़रूर कर देना है सबने, ठीक है, जिससे मैं और भी अमेज़न पे वीडियोस बनाने के लिए मोटिवेटेड रहूँ। चलिए, till then thank you very much, keep selling on Amazon, और ये festive Season I hope आपका बेस्ट जाए।